अगर हम सी एच फोर को थ्री डी में बनाए तो C H four tetrahedral geometry है। कैसी ज्योमेट्री है? टेट्राहेड्रल में हम डैश और एज का इस्तेमाल करते हैं। डैश का मतलब पीछे, एज का मतलब आगे। ये आपका एज है, ये आपका डैश है। Dashed wedge bond away from the observer, bond दूर है। तो अगर मैं इसको बना के दिखाऊं तो आप ऐसे दिखा सकते हो, जरा ध्यान दो। ये क्या है? कार्बन। ये प्लेन पर दो बॉन्ड, कहां पर? प्लेन पर। ये प्लेन से आगे हमारी तरफ आता हुआ, टुवर्ड्स आई, तुम्हारी तरफ। ये प्लेन से बाहर, कागज के ऊपर, समझ रहे हो? ये जो तुम्हें इस वक्त पेपर दिखाई दे रहा है या तुम्हारा मोबाइल दिखाई दे रहा है, स्क्रीन दिखाई दे रही है, उससे बाहर की तरफ, तुम्हारी आंख की तरफ। और पीछे जाता हुआ कैसे दिखाई देगा? ये पीछे जाता हुआ, इसे कहते हैं डैश, और आगे वाले को क्या कहते हैं? एज। अब वहां पर हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है। अब कोई कहे भैया मैं इस पैटर्न को हमेशा फॉलो करूंगा, अरे आपसे ये पूछा जाएगा ना कि किस कार्बन पे बनाना है, किस। चलो अब देखना जरा, ये क्या है? ये तो अभी जो मैंने बताया था ये तो मिथाइल था, अब ये क्या है? Hydrogen, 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 C H three. अब ये मिथाइल थोड़ी है, ये तो इथाइल है। वो सॉरी, वो पहले वाला मिथेन था, अब इथेन है। पहले एक कार्बन था, अब दो है। अच्छा, फिर अब मैं एक और बात करता हूं आपसे, जरा ध्यान देना बेटा।
तो बॉन्ड का कैसे पता चलेगा कितने बॉन्ड बना रहा है?
दिख तो नहीं चार बॉन्ड यहाँ पर, दूसरे वाले को मैंने खोला ही नहीं। अलग अलग कार्बन को अलग अलग खोलना पड़ेगा।
इस वेज को एक ही माननी है।
हाँ, अब जरा इधर ध्यान दो, अगर मैं बोर्ड पे ध्यान दो बेटा, अगर मैं यहाँ पे सी एच थ्री लगा दूं, यहाँ पे भी सी एच थ्री लगा दूं, अब क्या है ये? अब तीन कार्बन है, प्रोपेन है। कौन सा कार्बन खोला है? सेकंड। कौन सा कार्बन खोला है? इसमें कौन सा कार्बन खोला था? फर्स्ट। कोई दिक्कत है क्या? तो आप कह रहे हो ये है क्या स्टीरियो CHEMISTRY, हम थ्री डी में ऐसा दिखा सकते हैं। वैसे ये आपके अभी काम का नहीं है, इसलिए बना के दिखा दे। कभी कोई एच और डैश पूछ ले तो एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एनसीईआरटी में लिखा होता। ठीक, इस पे और ध्यान देंगे बच्चों। एक बेंजीन है, बता चुका हूं मैं आपको। बेंजीन के ऊपर एन एच टू तो उसे हम बोलते हैं बेंज अमीन या एनिलीन। इसका कॉमन नेम मैं आपको बता चुका हूं, याद है? बेंज अमीन ये इसका नाम है और एनिलीन इसका कॉमन नेम है। नेफ्थलीन बता चुका हूं, याद होगा जब हक्कल रूल भी समझाया था। और ये क्या है? ट्रोपोलोन। ठीक है, इसको मैंने नहीं सिखाया, इसको लर्न कर लो नाम को। क्लियर? ठीक है, क्या ये कीटोन है? हाँ, बना के दिखाता हूं मैं आपको। गलत लगे तो टोको। हाइड्रोजन कंप्लीट है? नहीं, कर दो।
सबको एक एक एच दिया है, सिमेट्री है जैसे बेंजीन में होती थी, लेकिन ये एक कीटोन है। कार्बन गिन लोगे टोटल, साइक्लिक होगा ये, गिनो कितने कार्बन है, सात है, एक दो तीन चार पाँच छह सात, इसमें भी एक दो तीन चार पाँच छह सात, क्या दिक्कत है?
सेवन है ना
क्लियर? चलूं आगे, ठीक है। तो ये वाले स्ट्रक्चर बता दिए, ये भी याद रखना बेटा। फ्यूरेन ही बोल लेते हैं वैसे इसको खाली, ठीक है, टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन भी बोल सकते हो इसको। साइक्लोहेक्सीन मैं बता चुका हूं आपको, ठीक है। ये देखो फ्यूरेन, थायोफिन, पायरिडीन बहुत इंपॉर्टेंट है, पायरिडीन बहुत बार आएगा आगे जाके आपका, याद रहेगा पायरिडीन, ठीक है। पायरिडीन में एक कार्बन हट गया है और नाइट्रोजन लग गया, और एक चीज और, नाइट्रोजन पे लोन पेयर है, ठीक है। चलो पायरिडीन हो गया, फ्यूरिन हो गया और थायोपीन हो गया। ये नेमिंग अब आपको इतनी मुश्किल नहीं लगेगी, सिखा चुका हूं मैं आपको। आ जाओ, एनसीईआरटी के लिखने का तरीका है ये। एमी, एमी का मतलब मिथाइल है, एमी का मतलब क्या है? ऐसे ही बस, और तो इसमें कोई दिमाग लगाने वाला नाम नहीं था। अच्छा, ओ का मतलब और पी का मतलब क्या है उसको और बता दूं मैं आपको। ओ और पी, ये बेंजीन है, ये कोई भी अटैच स्पीशीज है, उसके साथ वाली जगह होती है ऑर्थो, उसके एक छोड़ के होती है मेटा, और उसके बिल्कुल ऑपोजिट होती है पैरा। इसके बिल्कुल ऑपोजिट पैरा, इसके साथ वाले दोनों ऑर्थो, और उससे एक छोड़ के मेटा, याद रहेगा। Ortho meta para, ortho meta para, बोलो, ठीक है। ये करा हमने, नीचे देख लो। चलो ये बता दिया था मैंने आपको, पोलर फॉर्म बता दी थी, ठीक है। अब आप देखो इस वाले को, इस वाले नाम को देखेंगे सारे बच्चे, ऑर्थो, ऑर्थो इथाइल एनिसोल, नाम क्या है?
और
अब आपने कहा भैया हमें एनिसोल ही नहीं पता, एनिसोल ही नहीं पता, एनिसोल बनाओ पहले तो। यह है बेंजीन के ऊपर OCH3, पहले बेंजीन बनाओ और उसके ऊपर लगा दो OCH3, लगा दिया। अब इसकी ऑर्थो पोजीशन कौन सी होती है, ये या ये, किसी एक को भरना है आपको, दोनों को नहीं। और उसमें भरना क्या है, इथाइल।
C two H five.
हो गई। अब ये ऑर्थो इथाइल एनिसोल हो गया आपका, बोलो। दूसरा पैरा नाइट्रो एनिलीन, पहले तो एनिलीन बनाना आना चाहिए। बेंजीन के ऊपर, शाबाश, बेंजीन के ऊपर NH2, और इसके पैरा पे क्या है,
NO2.
NO2, para पे क्या है।
NO2.
अब 2 और 3 पे दो ब्रोमो 1 फिनाइल पेंटेन, पहले तो पेंटेन बनाओ आप।
ये पर एग्जांपल इसने MATHS पे दिया है।
कितने हैं, कितने हैं, 5 कार्बन। 1 पे है फिनाइल, 1 पे है फिनाइल, 2 और 3 पे दो ब्रोमो है। 1 पे क्या है, फिनाइल मतलब कार्बन की chain, benzene out of main chain.
Phenyl.
अब 2 और 3 दोनों पे क्या है, ब्रोमो। अब मुझे लगता है ये नाम गलत है, इसका नाम नहीं होना चाहिए 2,3 डाइब्रोमो 1 फिनाइल पेंटेन, क्योंकि बाहर कार्बन कम है। इसका नाम होना चाहिए 1 2 3 4 5, इसका नाम होना चाहिए 2 3 डाइब्रोमो। आप मुझे बताओ मैं जो बोल रहा हूँ वो ठीक है गलत है? बेंजीन, क्यों? क्योंकि बेंजीन के पास 6 कार्बन है। क्या मैंने आपको ये सिखाया था?
But preference of functional group को देंगे ना ब्रोमीन।
ब्रोमीन फंक्शनल ग्रुप नहीं है, प्रीफिक्स है।
बट आपने बोला था तो ब्रोमीन, फ्लोरीन या फ्लोर।
हाँ मैंने कहा था एनसीईआरटी ने फंक्शनल ग्रुप बोला है, इसी वजह से तो एनसीईआरटी ने इसे प्रेफरेंस दी है ब्रोमोक्लोरो को, ये फंक्शनल ग्रुप नहीं है, ठीक है, ये वाला नाम ठीक है उसके मुकाबले में, ठीक है। लेकिन अगर एनसीईआरटी के माने तो वो फंक्शनल ग्रुप है। अच्छा
सर कुछ नहीं होता तो प्रीफिक्स को ही प्रेफरेंस देते हैं ना, आपने बताया भी ना।
कुछ नहीं होता तो, लेकिन मैं पहले मैंने ये भी तो बताया था बेंजीन और बाहर वाली चेन में आप ये देखोगे बाहर वाली चेन में कार्बन कितने और बेंजीन में कितने, 6 से ज्यादा होंगे ना तो ही देंगे, ठीक है। अब देखो डी पार्ट, देखो D part, 4 ethyl 1 fluoro 2 nitrobenzene. पहले बेंजीन बनाओ, बेंजीन बना के उसके 4 पे इथाइल, 1 पे क्या है फ्लोरो, 2 पे क्या है नाइट्रो, ये नाम है, ठीक। पहले बताओ ये बात समझ में आई पक्का? अब आपको नए नाम क्या देखने को मिले आपको, एनिसोल, एनिलीन तो बता चुका हूं मैं, एनिसोल पहली बार देखा है,
हाँ ये भी बता
बता दो।
पहले बताया था, फिर ये बच्चे पता नहीं क्यों नहीं कर रहे।
हाँ।
अब जरा इसको ध्यान दो, ये क्या है बेंजीन, क्या हो गया ये benzoic acid,
benzoic acid.
benzoic
Benzoic acid के ऑर्थो पे OCH3, मेटा पे सीएल, पैरा पे नाइट्रो, लिख सकते हो, कोई दिक्कत? Meta chloro ortho methoxy paranitro benzoic acid. पहले मुझे बताओ बात नाम ठीक है कि गलत है, समझ में आया कि नहीं आया? तो ये वो हो गए जिसमें ऑर्थो पैरा मेटा आते हैं। अब जरा ध्यान दो, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है सी नाइन एच टेन ओ, ठीक है, बनाता है टू फोर डीएनपी डेरिवेटिव्स। अच्छा ये इसके साथ, ठीक है, मतलब इसका टेस्ट देता है ये टू फोर डीएनपी डेरिवेटिव का, ठीक है। अब चीजें देखते जाओ, positive two four DNP test, derivative छोड़ो, टेस्ट लिख दो, पॉजिटिव टेस्ट देता है। दूसरी बात, Tollens reagent test, Tollens reagent भी रिड्यूस करता है। टॉलेंस रिएजेंट जो रिड्यूस करता है वो एल्डिहाइड है, पॉजिटिव टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट। इससे पता चला था ये कार्बोनाइल है, इससे पता चला ये एल्डिहाइड है। आगे अंडरगोस कैनिजारो रिएक्शन, एक ऐसा रिएजेंट है जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। कैनिजारो मतलब अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, ठीक है। कैनिजारो रिएक्शन करता है मतलब अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, और on vigorous oxidation it gives one two benzene dicarboxylic acid, one और टू पर। अब जरा इधर आ जाओ, ये वन टू बेंजीन डाइकार्बोक्सिलिक एसिड होता क्या है? तो ये तो पता चल गया जो भी आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसके अंदर बेंजीन है, चलो बेंजीन बना दिया, और वन और टू पे दो चीजें लगी हुई हैं। वन पे तो आपका लगा है सी एच ओ, किसने बताया ये? टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट ने। टू पे क्या लगा है? बचे कुछ कार्बन। अब मैं कार्बन काउंट करता हूं, C nine H ten O, nine का मतलब वन और ये सिक्स सेवन, अब टू बचे हैं, हो गए नाइन, ठीक है, नौ कार्बन है।
अब देखो ये जो कंपाउंड है आपका, इसके दो नंबर पे आपको दिखाई दे रहा है सी एच और सी टू एच फाइव, ठीक है। अच्छा, इसका मतलब अगर मैं इसका ऑक्सीडेशन करूं किसके प्रेजेंस में, के एम एन ओ फोर बोला, इसमें क्या बोला है, कुछ नहीं बोला, तो तुम अपनी तरफ से कर सकते हो। के एम एन ओ फोर एल्कली के प्रेजेंस में अगर मैं इसका ऑक्सीडेशन करता हूं तो मुझे दोनों जगह पे सी ओ ओ एच मिलेगा। ये मैंने आपको पहले ही बताया था कि कार्बन की जितनी मर्जी लंबी चेन हो एक सी ओ ओ एच लगता है, ठीक है। ये मत सोचना सी टू एच फाइव है तो C H three C O H लगेगा, नहीं, ठीक, खत्म कहानी। अब, अब ये तो हुई इसकी पहली रिएक्शन। दूसरी रिएक्शन क्या है, पॉजिटिव डीएनपी टेस्ट आपको करके दिखाना है। बहुत इंपॉर्टेंट रिएजेंट है बेटा, बार बार बोलता हूं, इसको याद कर लो। टू पे और फोर पे डाइनाइट्रो, डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन, ठीक है। अच्छा, अब इसका क्या है, इसको किसके साथ रिएक्शन कराना है, इसके साथ, जो तुम्हारा कंपाउंड तुम्हें मिला था C H O C two H five, ठीक है। इसके साथ अगर आप रिएक्शन कराते हो तो ये पानी निकाल देगा। पानी निकाल के दिखाता हूं मैं आपको। ये ओ यहां से एच लेगा, ठीक है, एच टू निकलेगा, बचेगा क्या, C double bonded N N H, पूरा derivative two four D N P का, ये सी टू एच फाइव अब भी है लगा है, बन गया, खत्म कहानी। ये एक रिएक्शन हो गई two four D N P test. दूसरा Tollens reagent test. Tollens reagent test करता क्या है, ऑक्सीडेशन करता है इसका। टॉलेंस रिएजेंट क्या है, A G N S three whole twice के दो मॉलिक्यूल्स लिए, सिल्वर कलर, इसे सिल्वर मिरर टेस्ट भी बोलते हैं, ठीक है। और कैनिजारो रिएक्शन भी करके दिखानी पड़ेगी इसकी। देखो कैनिजारो रिएक्शन एक डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है जिसमें ऑक्सीडेशन भी होता है, रिडक्शन भी होता है, इन प्रेजेंस ऑफ के ओ एच या एन ए ओ एच।
दो मॉलिक्यूल्स लिए, ठीक है, कंसंट्रेटेड NaOH या KOH लिया, एक बार हो गया ऑक्सीडेशन CHO का, COONA बना, और एक बार हो गया इसका रिडक्शन, CH2OH बना। अब आराम से देख लो इस रिएक्शन को, क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है। टेस्ट जितने पॉजिटिव थे वो सारे लिख दिए मैंने, ठीक है, और आखिरी में जो एक विगरस ऑक्सीडेशन करके दिखाना था उसकी रिएक्शन लिख दी, और जो तुम्हें मिला है केमिकल उसको समझा दिया। आगे देखो, एक कंपाउंड है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है C eight H sixteen O two, was hydrolyzed with dilute sulfuric acid to give a carboxylic acid B। ठीक है, अब वो जो कंपाउंड है आपका C eight H O two, H sixteen O two, इसको ढूंढना है जो सल्फ्यूरिक एसिड के साथ ऑक्सीडेशन करने पर आपको दो चीजें देता है, CARBOXYLIC ACID और अल्कोहल। अब CARBOXYLIC ACID और अल्कोहल जो देगा वो तो एस्टर हो सकता है। अब एक चीज, अभी मैं सोच रहा हूं कि भाई यहाँ पर ये, ये चीजें हो सकती हैं, तो हो सकता है जो आपका कंपाउंड ए है वो क्या हो, वो एक एस्टर हो, ठीक है, ठीक है। फिर ऑक्सीडेशन ऑफ सी, जो अल्कोहल है आपका, उसका अगर मैं ऑक्सीडेशन करता हूं क्रोमिक एसिड से तो वो आपको बी ही देता है। मतलब ये जो सी है और ये जो बी है, इनके पास number of carbon atom same है। ऑक्सीडेशन पे number of carbon atom change नहीं होते, ठीक है, बस उसकी डिग्री चेंज हो जाती है। जैसे अल्कोहल से बन गया CARBOXYLIC ACID, यहाँ दिख भी रहा है कि अल्कोहल से CARBOXYLIC ACID बना है, लेकिन number of carbon atom same है। टोटल आठ है, तो मैं चार चार बांट दूं, चार चार बांटूँगा तो ही तो आठ बनेंगे दोनों के, है ना, और बराबर भी होंगे, सिमेट्री भी होंगे। आखिरी लाइन, सी ऑन डिहाइड्रेशन, पानी निकालने पर सी हमें क्या देता है, but one ene. Write equations for reaction involves. ठीक है, चलो अब सी क्या है हमारा। पहली बात तो ये कि हम अब ये चीज इन सारी रिएक्शन से समझ चुके हैं कि C eight H sixteen O two एक ईथर है, एस्टर है, सॉरी। दूसरी बात क्या समझ चुके हैं हम, ये जो आपका एस्टर है इसमें चार चार कार्बन बटे हुए हैं, सिमेट्रिक है, ठीक है, चार चार कार्बन बटे हुए, सिमेट्रिक है। फिर एक CARBOXYLIC ACID और एक अल्कोहल है, ठीक है, तो ये हो सकता है आपका बी, एक मिनट रुको, अल्कोहल सी है, ये हो सकता है आपका सी, ये बी, और ये दोनों ही चीजें बनी है किससे, एक एस्टर से। अब ये बना C three H seven C O O C four H nine, ये है आपका एस्टर और ये है ए। अब जरा ध्यान दो, C three H seven C O O C four H nine को H two S O four यानी कि एसिड के प्रेजेंस में मैंने क्या कर दिया, डीएस्टेरिफिकेशन। ठीक है, इसे पानी दिया और इसने मुझे क्या दे दिया, C three H seven C O O H plus C four H nine O H. यह है CARBOXYLIC ACID यानी कि आपका कंपाउंड बी, यह है ए, यह है सी। अब इन तीनों के नाम लिखने हैं आपको ए बी सी के। फिर कहता है ऑक्सीडेशन करो क्रोमिक एसिड के प्रेजेंस में सी का, क्रोमिक एसिड है H two C R O four, ठीक है। C on dehydration gives but one ene, ये आपका सी है, ये बी। फिर से अगर मैं इसका डिहाइड्रेशन करता हूं, डिहाइड्रेशन भी एसिड की प्रेजेंस में होता है, तो ये देगा आपको सी फोर एच एट, एक एल्कीन, ठीक है, ब्यूट वन ईन, ठीक है। और फिर यहाँ पे एक काम और करना, ए बी सी के नाम लिख देना, ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है। ए है ब्यूटाइल ब्यूटेनोएट, बी है ब्यूटेनोइक एसिड, सी है ब्यूटेनॉल। ये हुआ आपका क्वेश्चन, एक बार इसको देख लो फिर हम आगे बढ़ते हैं।
अब जरा आगे ध्यान दो, इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है? इस क्वेश्चन में कह रहा है एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, उसके अंदर इतना कार्बन है, इतना हाइड्रोजन है और बचा कुछ ऑक्सीजन है। कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ठीक है, उनकी गिवन परसेंटेज दे रखी है, उनका एटॉमिक मास मैं जानता हूँ, गिवन मास 69.77, 11.83, दोनों को ऐड करना और 100 में से माइनस करो, कितना आता है देखो, 11, 80, 81, 82, 18 के आसपास आएगा, ठीक है, 18 पॉइंट समथिंग या 17 पॉइंट समथिंग कुछ ऐसा होगा, देख लेना अप्रोक्सीमेटली। तो एटॉमिक मास कितना आया होता है इनका? इनका एटॉमिक मास होता है 12, 1 और 16। अब आपको निकालनी है इनकी रेशियो। ये हमने 11th क्लास में किया था, हाँ, एम्पेरिकल फॉर्मूला निकालने के लिए, ठीक है। रेशियो निकालने के बाद सिंपलेस्ट रेशियो, जो छोटा है तीनों में से उससे तीनों को डिवाइड कर दो, तो कुछ रेशियो ऐसी आती है फाइव इस टू टेन और ये 1 के आसपास, ठीक है, 5 10 1। तो आप ये कह सकते हो कि यहाँ फॉर्मूला बनता दिखाई दे रहा है, एम्पेरिकल फॉर्मूला C five H ten O. जब आपको एम्पेरिकल फॉर्मूला मिल जाए पहले उसका मास निकालो। एम्पेरिकल मास वो है five into twelve, ten into one और वन इंटू सिक्सटीन, और ये दिखाई देता है eighty six U, eighty six U या एटी सिक्स ग्राम। ये आपको पता होगा, ये एक एटम के लिए और ये एक मोल के लिए। ये चीजें ध्यान रखा करो छोटी छोटी 11th क्लास के। अब देखते हैं इसने क्या दिया है। The molecular mass of the compound is 86। अच्छा, अब आपको एन निकालना होता है, molecular mass divided by empirical mass, लेकिन यहाँ साफ दिखाई दे रहा है दोनों ही 86 है, तो एन तो आपका 1 आ गया। तो एम्पेरिकल मास और मॉलिक्यूलर मास एक ही है, दो नहीं है। एम्पेरिकल मास और मॉलिक्यूलर मास एक ही है। चलो ठीक है, तो आप कहोगे यहाँ पर मॉलिक्यूलर मास है C five H ten O, खत्म।
अभी ये जो क्वेश्चन करा है ना हमने, अभी हमने ये पता लगाया ए का फॉर्मूला क्या है। अब हम ये पता लगाएँगे कि ए क्या है, एल्डिहाइड, कीटोन है कि क्या है। ये तो आपका ए है। अब क्वेश्चन की बात सुनते हैं। It does not reduce Tollens reagent but forms an additional compound with sodium hydrogen sulphide. मतलब ये कार्बोनाइल तो है लेकिन एल्डिहाइड नहीं है। चलो जी ठीक है। गिव पॉजिटिव आइडोफॉर्म टेस्ट, जो पॉजिटिव आइडोफॉर्म टेस्ट दे वो कैसा कार्बोनाइल है, मिथाइल कार्बोनाइल, यानी कि मिथाइल कीटोन है। अब देखो रिएक्ट्स विद क्या बोला था इसने, सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड, जो इसके साथ रिएक्ट कर रहा है मतलब ये वो कार्बोनाइल तो है, कार्बोनाइल है। दूसरी बात, कार्बोनाइल तो है ये पता चल गया। और दूसरी बात, टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट नहीं देता, मतलब एल्डिहाइड नहीं है, एल्डिहाइड नहीं है, थोड़ी प्रोबेबिलिटी बढ़ गई कीटोन होने की। अब आइडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है, आइडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है, यानी कि मिथाइल कीटोन है। अब मेरी बात सुनना, पाँच कार्बन के साथ ये आपका मिथाइल कीटोन बन सकता है, बन सकता है, ठीक है। अच्छा अब देखते हैं ये बात भी ठीक है कि नहीं, क्योंकि अभी जो ये, ये हिस्सा है ना, ये, ये कंफर्म नहीं है मेरे पास, ये आइसो भी तो हो सकता है, ये सीधी चेन है तीन कार्बन की या आइसो है ये नहीं पता। तो देखते हैं आगे कुछ और भी देगा आगे। On vigorous oxidation it gives ethanoic और प्रोपेनोइक, और इथेनोइक और प्रोपेनोइक सीधी लाइन है। अच्छा तो ये यही है, क्यों? क्योंकि अगर मैं इसका विगरस ऑक्सीडेशन करता हूं, ये तो मिल गया मेरे को, तो मुझे ये इन दो चीजों में टूटता दिखाई देगा, एक ये और सी थ्री एच सेवन का मैं ऑक्सीडेशन करूं तो C two H five C O O H, ठीक है। विगरस ऑक्सीडेशन किसकी प्रेजेंस में हो सकता है? वही आपका chromic acid, K M N O four, K two C R two seven, जो मर्जी लो, ठीक। ये रिएक्शन लिख दी। अब ऊपर वाले आइडोफॉर्म टॉलेंस एजेंट कई बार करा चुका हूं, कराऊं या खुद कर लोगे? कर लोगे ना? लिखने हैं आपको, एग्जाम में छोड़ना नहीं है। पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा, एक नंबर तो हो गया तुम्हारा एम्पेरिकल फॉर्मूला निकालने का, दूसरा नंबर हो गया इसका नाम बताने का, फिर बाकी के जो तीन नंबर है वो रिएक्शंस के ही है बेटा, ध्यान रखना इस बात का। आगे अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कहता है? Although phenoxide ion is more is वो has more number of resonating structure than carboxylate ion. अब पहले तो मैं आपको, वैसे इसका आंसर तो छोटा है, मैं इसको पूरा समझा देता हूँ। ये फिनॉक्साइड आयन क्या है, फिनॉल क्या है, कार्बोक्सिलेट आयन क्या है और CARBOXYLIC ACID क्या है। ये होता है आपका फिनॉल। इस फिनॉल का अगर मैं एच आयन निकालूं, अब आप कहोगे एच आयन क्यों निकालूं? एसिडिक नेचर दिखाने के लिए। क्या दिखाने के लिए? अगर मैं इसका एच आयन निकालूं और बनाऊं फिनऑक्साइड आयन, क्या बनाऊं? तो आप कहोगे कि भैया जो फिनॉक्साइड आयन आपने बनाया है ना, इस फिनॉक्साइड आयन में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है पांच, ठीक है, लेकिन करेक्ट चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। क्यों? करेक्ट चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में आप ऑक्सीजन देखते हो, ऑक्सीजन पे तो नेगेटिव चार्ज है, हाँ बिल्कुल ठीक है। कार्बन देखते हो, कार्बन पे होना चाहिए पॉजिटिव चार्ज, वो गलत है। बेंजीन की रिंग के पास पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, नहीं, बेंजीन की रिंग कोई ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन देके नेगेटिव कर देता है, ठीक है। अब मैं आपको ना फिनॉक्साइड आयन का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिखाता हूं। इसमें ऐसे इलेक्ट्रॉन, ये डबल बॉन्ड घूमता है, यहाँ नेगेटिव चार्ज रहता है डेल्टा, और अंदर भी डेल्टा नेगेटिव है। अंदर डेल्टा नेगेटिव गलत है, बाहर डेल्टा नेगेटिव ठीक है, ठीक है। तो करेक्ट चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में यहाँ पर कहाँ कहाँ गलती हुई? कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है। और अगर कोई आपसे पूछे क्या ये भी फिनॉल भी स्टेबल है, हाँ फिनॉल भी तो बनाता है, पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाता है। और करेक्ट चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की बात करूं तो ऑक्सीजन पे गलत है, कार्बन पे गलत है, तो फिनॉल से ज्यादा स्टेबल है फिनॉक्साइड आयन। तो फिनॉल फिनॉक्साइड आयन में कन्वर्ट होकर एच आयन तो लूज करेगा और अपना एसिडिक करेक्टर दिखाएगा। तो क्या फिनॉल एसिड है? हाँ है। अब बात आती है क्या कार्बोक्सिलेट या CARBOXYLIC ACID एसिड है, तो हम चेक करते हैं इसका। भैया छुड़वाना क्या है ये कार्बोक्सिलेट, क्या कार्बोक्सिलेट आयन स्टेबल है ज्यादा? देखते हैं। अब एक काम करो, इस इलेक्ट्रॉन को इधर भेजो और इसको ऊपर भेज दो, तो ये तो रेजोनेंस स्टेबल है, रेजोनेंस स्टेबल है, लेकिन दो ही स्ट्रक्चर है। लेकिन करेक्ट चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, ऑक्सीजन भी सही, कार्बन भी सही। कार्बन पे हल्का सा पॉजिटिव चार्ज है। अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊं ये वाला, रेजोनेटिंग हाइब्रिड। तो ऑक्सीजन पे हल्का सा नेगेटिव चार्ज है और कार्बन पे हल्का सा पॉजिटिव चार्ज है, तो ये करेक्ट चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है। तो इसमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन भी करेक्ट है CARBOXYLIC ACID में और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी। तो ये ज्यादा विगरसली एच आयन छोड़ेगा एज कंपेयर टू फिनॉल। तो फिनॉल जब एच आयन छोड़ता है तो बनता है फिनॉक्साइड आयन, तो फिनॉक्साइड आयन ज्यादा स्टेबल है या CARBOXYLIC ACID? तो आप कहोगे फिनॉक्साइड आयन ज्यादा स्टेबल है। ये तो एक बात हुई।